अब मुझे अपना सवाल पूछने में भी डर लग रहा है, क्योंकि मेरा सवाल है, मैं एक छात्र कार्यकर्ता हूँ। मुझे अलग-अलग मंचों, खासकर मीडिया पर अपने संगठन का प्रतिनिधित्व करने के बहुत से अवसर मिलते हैं और ऐसा करते हुए मुझे काफी पहचान मिलती है। मगर जब मैं उन्हीं विद्यार्थियों और युवाओं के साथ संवाद करती हूँ जिनके बीच मेरी पहचान है, तो वे मुझसे साफ तौर पर बहुत विनम्रता दिखाने की उम्मीद करते हैं। तो खासकर राजनीति में एक महिला के लिए ऐसा क्यों है? मैं जो अच्छा काम कर रही हूँ उसकी सफलता के लिए मुझे शर्मिंदा क्यों महसूस कराया जाता है?
देखिए, आप जिस सफलता को सफलता मान रही हैं वो सिर्फ एक पहचान है, जिसका मतलब है कि कुछ लोग उसकी सराहना कर रहे हैं। जो लोग आज सराहना कर रहे हैं, कल सुबह वे पलट कर आप पर पत्थर फेंकेंगे। वही लोग। दुनिया का यही तरीका है, ठीक है? तो किसी की सराहना पर आसमान में मत उड़िए। ये ऐसा है जैसे आप बाहर गए, किसी ने आपसे कहा कि आप धरती के सबसे शानदार इंसान हैं, तो आप बादल पे उड़ते हुए घर पहुँचे। कौन से नंबर का बादल? सिर्फ नौ। दक्षिण भारत में बादल का नंबर ग्यारह होता है। आप जिस भी नंबर के बादल पर सवार होकर घर पहुँचे, घर पर लोगों ने आपको आपकी असलियत बताई और सब बिखर गया। इस मोड में मत आइए, ऊपर मत उड़िए और नीचे भी मत आइए किसी के कुछ कहने पर। ऐसा सिर्फ तभी होता है जब आप नहीं जानते कि आप कर क्या रहे हैं। अगर आप इस बारे में स्पष्ट हैं कि आप क्या कर रहे हैं, तो लोग जो चाहें कहें, वे बड़ी बातें कहेंगे, लेकिन आप सीमाएँ जानते हैं, वे बुरी चीजें कहेंगे, मगर आप जानते हैं कि आप क्या कर रहे हैं। जीवन में बस यही महत्वपूर्ण है। अगर आप इस बात पर फूल जाएँगे कि किसी ने कुछ अच्छा कह दिया या निराश हो जाएँगे कि किसी ने कुछ बुरा कह दिया, तो आपके जीवन पर इसका असर होगा। आप बड़ी जिम्मेदारी नहीं उठा सकते, क्योंकि अगर आप इससे प्रभावित हो रहे हैं कि कोई आपके बारे में अच्छी या बुरी चीजें कह रहा है, तो आप अपने जीवन को सीमित कर लेंगे। क्योंकि अगर आप बाहर कदम निकालते हैं तो जाहिर है कि तरह-तरह के लोग तरह-तरह की बातें करेंगे। लोग मुझ पर हर तरह का आरोप लगा चुके हैं, दुनिया भर के आरोप, जो एक मनुष्य कर सकता है और जो नहीं कर सकता है, सब कुछ। मगर जब तक आप जानते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।